तो हेलो स्टुरेंट्स आज का जो हमार टोपिक है वो है कंटिनिवस चार्ज डिस्टिविशन तो जो हम प्रैक्टिकली बात करते हैं किसी भी सर्फिस के ओपर जब कुई चार्ज होता है से हमारे पास एक सर्फिस है जब भी हम प्रैक्टिकली किसी सर्फिस के चार्ज को देखते हैं डेल लाइफ में एक्सपेरिमेंट्स पे तो उस सर्फिस के ओपर तो चार्ज होता है वो एक लेक्ट्रोन पर जो चार्ज होता है उससे काफी काफी जादा होता है एक लेक्ट्रोन पर जो हमारा चार्ज होता है वो इतना होता है 1.6 into 10 raise to power minus 19 कुलम लेकिन practically जो हम किसी भी surface पे देखते हैं तो जो surface का चार्ड होता है इस सार से काफी काफी ज़ादा गुना होता है तो हम इस condition में बड़े surfaces के लिए बड़े charges के amount के लिए हम क्या करते हैं जो electron के या charges की जो properties इसको उने नाम दिया था quantization इस quantization को इसला हो tom कर लेते हैं और ये assume कर लेते हैं कि ये जो हमारा surface है ये जो हमारा surface है इसके ओपर charge continuously distributed है equally distributed है so if we imagine that ये जो हमारा जो surface है इसके ओपर total charge है हमारा q इसके ओपर total charge है हमारा Q एड इसी अगर surface पे मैं एक portion ले लता हूँ एक small portion जो कि square shape में है और इस square shape के जो small portion है square shape के small portion है उसके ओपर charge है DQ एड अगेन मैं एक point पे दूसरा test charge ले रहा हूँ say Q0 जो कि इस DQ area element से area element से r distance पर है so according to column's law हमारे small area element जिसका charge है DQ और हमारे test charge है Q0 इसके बीचे में columbic force होगा so वो जो force होगा वो force इसके बराबर होगा यह हमारे जो force था Q0 के उपर वो था small area element जिसका charge था DQ अगर मुझे इस Q0 के उपर total force निकालना है इस पूरे के पूरे surface की वज़े से तो हम क्या निकालेंगे बड़ा असान है तो इस force को अगर small charge है जैसे force है तो इसको भी नाम देते है small force D F so हम अगर total force निकालना है तो total force कैसे निकलेगा इस पूरे surface की वज़े से इस test charge Q0 पर so वो है total force जो होगा हमारा वो होगा यह integral of small force over the surface over the total surface यह total charge के लिए हम क्या करेंगे इस surface के ओपर जितने भी जितने भी small area elements होगे जैसे यह एक यह एक यह सब के ओपर charge होगा और सब के ओपर तो charge होगा वो इस Q0 के ओपर force लगाएगा इसारे area element और Q5 का जिसका force निकालेंगे इसária area element और Qunkt का force निकालेंगे इसा वाले area element और Qnot का force निकाले इसस ही हमारे इस पूरे surface पर भहुत सारे area elements बनेगे सबका force निकालगेगर हम उनका resultant ले ले उनका total ले ले वो हमारी force आएगी वो total force इसकी होगी है इस practical with no आ जाए Q naught के उपर, so we can simply integrate our small force df, so इसको हमने integrate कर दिया, integrate करने पर हम क्या मिलेगा, यह आगे हमारा total force, इस test charge Q पर, तो हम जो बात कर रहे हैं हमारे topic के continuous charge distribution के, तो continuous charge distribution के भी अलग-अलग type है, so first है हमारा volume charge distribution, volume charge distribution में क्या होता है, जो भी हमारे एक charge है, वो एक three dimensional volume के अंदर equally spread होता है, एक हमारा, जो भी हमारा charge है, वो एक three dimensional volume के अंदर, एक volume के अंदर, एक three dimensional space के अंदर equally हमारा distribute रहता है, उस वाले charge distribution को हम क्या कहते हैं, volume charge distribution से, हमारे पास एक volume है, हमारे पास एक volume है, से हम एक cubical volume ले रहे हैं, यह हमारा क्यूब है जिसके अंदर टोटल चार्ज है वो है हमारा क्यूब एन जो इस क्यूब की जो वोल्यूम है वो है हमारी वी एकर में कि Max Ki Volume Charge Density काक लंँ अगर मैं कि Volume Charge Density Volume Charge Density means the amount of charge contained per meter क्योड is known as volumetric charge density, volumetric charge density, which is denoted by इस सिंबल रो so is equal to q by v so अगर मैं इसके एक छोटा सा volume portion लेता हूँ अगर मैं इस cube के अंदर से छोटा सा portion लेता हूँ जो कि मैरे small cube से दिखाए है मैंने जो कि इसके अंदर ही है तो इसके अगर उपर मुझे charge निकालना होगा तो मैं simply say इस small q के उपर इसकी जो volume है वो dv है और मुझे इसके उपर charge निकालना है so इसके उपर से मैंने charge माल लिया dq so यह जो मेरे dq charge होगा वो बराबर होगा rho which is volumetric charge density into its volume simple और जो हमारा rho है volumetric charge density है इसकी जो unit होगी वो क्या होगी this is the charge which is in coulomb and this volume which is in meter cube so जो rho की जो unit होगी वो होगी coulomb per meter cube and कई cases में हम volume को centimeter cube में भी ले लेते है तो जो हमारी unit हो जाएगी वो हो जाएगी coulomb per centimeter cube coulomb per centimeter cube दूसरा जो topic है हमारा surface charge distribution का है surface charge distribution में क्या होता है एक two dimensional एक two dimensional surface पर एक two dimensional surface पर हमारा charge equally distribute रहता है एक two dimensional surface से हमारे two dimensional surface है जोगी है S इसके ओपर charge हमारे equally distribute रहता है से इस पूरे जो surface है इसके ओपर हमारा charge है से क्यों और इसका total area है S सो जो surface charge density होगी which is sigma equals to q by S अगर मैं इस two dimensional surface area surface पर एक small area element चले लेता हूँ उसे this और इस small area element का जो मेरा area है वो है dS सो इस dS के ओपर कुछ charge होगा उसको मैं माल लेता हूँ उसके dq सो यह जो dq होगा मेरा वो बराबर होगा surface charge density into its area which is dS सो यह भी हमारा निकल गया जो हमारा surface charge density है इसकी unit होगी column per meter square और column per centimeter square column per centimeter square यह हमारी SI unit है जो हमारी column per centimeter square हमारी known SI unit है और column per meter square हमारी SI unitize की next है हमारा line charge distribution line charge distribution में क्या होता है जो भी हमारा charge है एक one dimensional curve के along यह simply we can say एक line के along equally distribute रहता है सही है हमारी एक line है एक curve है इसके उपर एक पूरा का पूरा charge equally distributed है यह बराबर बराबर रूप से फैला हुआ है से यह जो मेरी line है इस point से लेके इस point तक इसकी length है L और इसके उपर जो total charge है इस पूरी line के उपर जो total charge है वो है CQ so जो linear charge density है which is lambda वो बराबर होगी total charge divided by this total length so अगर मैं for example assume कर लेता हूँ कि मैंने इसका इतना portion काट लिया इतना portion मैंने इसका काट लिया जिसकी मैं small length माल लेता हूँ say DL तो इस DL के उपर भी charge होगा so इस DL के उपर charge मैंने माल लेता है DQ जो small charge DQ होगा small length DL के उपर वो होगा मेरा DQ equals to linear charge density which is lambda into its length area of element which is length DL so the charge on length DL is lambda into DL and now the unit of linear charge density is Coulomb per meter Coulomb per meter so now our topic of continuous charge distribution is completed